Hello everyone, welcome to future drops education. तो कैसे हैं आप सभी? तो पिछली वीडियो आपने देखी होगी जिसके अंदर हमने जो है बेसिक्स के बारे में बात की है genetics के। तो आज हम जो बात करेंगे, आज हम शुरू से लगेंगे इसको, ठीक है। genetics को एक बार जितना हमने पढ़ा है उसको रिवाइज करेंगे और साथ में जो मेंडल सर के जो नियम थे, जो लॉ थे उनके, उनको भी अच्छे से पढ़ेंगे हम। तो यहाँ हमने क्या क्या चीज़ें पढ़ी थी उनकी एक पीपीटी बनाई है हमने। तो वो देखिए कि सन 1865 में यूरोप के ऑस्ट्रिया देश के ब्रून शहर में, ठीक है, कौन थे? एक ईसाइयों के पादरी थे Gregor Johann Mendel, ठीक है, जिनका जीवन काल कितना था? 1822 से लेके अठारह तक का। और इस बीच में इन्होंने जो है कितने साल जो है एक्सपेरिमेंट की, सात साल एक्सपेरिमेंट की। और मेंडल सर को जो है इन्हीं अपने एक्सपेरिमेंट और इन्हीं कामों के लिए जो है इन्हें आनुवांशिकी या आधुनिक आनुवांशिकी का पिता कहा जाता है। यहाँ थोड़ी सी गलती हो गई है, आधुनिक नहीं आएगा, आनुवांशिकी के पिता कहा जाता है। और जो मॉडर्न genetics है उसके पिता कौन है ये आप कमेंट करके बताएंगे, पिछली वीडियो में बताया गया है, ये देखते नहीं हो वीडियो, है ना। तो फिर अब आगे देखते हैं हम कि वंशागति पर मेंडल की खोज का वर्णन और उनकी परिकल्पना 1866 में, 1866, और यहाँ भी थोड़ी सी करेक्शन है, ये देखना पड़ेगा हमें, 1865 थी, ठीक है। ये छोटी मोटी गलतियाँ हो जाती हैं, इंसानी है। तो यहाँ देखिए कि annual proceeding of the natural history society of Brunn, इसमें इनकी जो परिकल्पना है वो छापी गई थी। पर फिर भी इनकी परिकल्पना छापने के भी लगभग देखिए आप 34 वर्षों तक वैज्ञानिकों ने, किसी ने भी इस, इनके ऊपर जो है ध्यान नहीं दिया गया। और फिर सन 1900 में जर्मनी के कार्ल कोरेंस, कौन है? कार्ल कोरेंस, और हॉलैंड के ह्यूगो डी व्रीज तथा ऑस्ट्रिया के एरिन वॉन शेरमेक, ये तीन जो वैज्ञानिक थे इन्होंने इन पर ध्यान दिया और इनकी इस परिकल्पना की पुनर्खोज की, <clears throat> ठीक है। तो रीडिस्कवरी किसने की थी? तो तीन साइंटिस्ट थे, कौन थे? Carl Correns, Hugo de Vries, Erich von Tschermak, ठीक है। और कहाँ कहाँ के थे? कार्ल कोरेंस थे जर्मनी के, और ह्यूगो डी व्रीज थे हॉलैंड के, ऑस्ट्रिया के थे एरिक वॉन शेरमेक। तो आप इन तीनों के नाम जो है विशेष ध्यान रखिएगा।
फिर आगे चलते हैं हम। आगे हमने क्या देखा कि इसके बारे में, genetics के बारे में जो है थोड़ी बहुत बातें हमने की थी, जैसे कि अब आप देखेंगे इसमें genetics, यहाँ आपको ऊपर जो है इसकी डेफिनेशन दिखाई देगी, जो कि मैं पढ़ के आपको नहीं दिखाऊंगा, नहीं बताऊंगा, क्योंकि इसके लिए तीन वीडियो बना चुके हैं, ठीक है। तो हम एक नॉर्मल वर्ड्स में देखते हैं इसको क्या कहा क्या जाता है। तो प्रत्येक जीव में बहुत से ऐसे गुण होते हैं जो पीढ़ी दर पीढ़ी माता-पिता से उनकी संतानों में संचरित होते रहते हैं। तो आप देखिए कि यहाँ हम कुछ ऐसे गुणों की बात कर रहे हैं। किस तरह के गुण? अब इसे हम बोल रहे थे कैरेक्टर, ठीक है, और इसी कैरेक्टर पे ही जोर देते हम आए हैं अभी तक, और यही कैरेक्टर जो है मेन स्तंभ है इस पूरे चैप्टर का। तो कितने कैरेक्टर हैं हमारे पास? सात कैरेक्टर हैं। अब उनमें से अगर मैं किसी एक दो की भी बात करूं तो वो आ जाएंगे हमारी हाइट और हमारा जो है आई कलर, तो ये हो गए हमारे कैरेक्टर, ठीक है। फिर उसके बाद अब इनका एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रांसमिशन, वो क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है हेरिडिटी, ठीक है। तो ये कुछ एक बातें थी जो हम पहले भी कर चुके थे। अब देखिए कि जीवों में क्या होता है कि प्रजनन करने की एक अद्भुत क्षमता होती है। तो संतानों में कुछ लक्षण माता-पिता से पीढ़ी दर पीढ़ी पहुंचते रहते हैं। तो अब आप यहाँ फिर से देखिए कि कुछ लक्षण, यहाँ भी कैरेक्टर की बात हो रही है, जो कि क्या है, माता-पिता से पीढ़ी दर पीढ़ी पहुंचते रहते हैं, जिन्हें अनुवांशिक लक्षण कहते हैं और इन्हें अनुवांशिक गुण या पैतृक गुण भी कहा जाता है। तो ये चीज़ आप अच्छे से समझ चुके होंगे। और इन गुणों का संचरण एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जनकों के युग्मकों, गैमेट्स के द्वारा होता है। अब गैमेट्स क्या होते हैं, युग्मक क्या होते हैं, इसको मैं यदि बताऊं तो आप देखिए, एक होता है मेल गैमेट और एक होता है फीमेल गैमेट। अब मेल गैमेट क्या होगा हमारे पास, हमारे पास होगा स्पर्म, और फीमेल गैमेट क्या हो जाएगा, ओवम, ठीक है। तो जब, अब आप देखिए कि जब ओवम एग और स्पर्म ये जब आपस में मिलते हैं तो इस प्रोसेस को बोल दिया जाता है फर्टिलाइजेशन, ठीक है, फर्टिलाइजेशन इसको बोल दिया जाता है, और इसे हिंदी में यही प्रजनन निषेचन बोला जाएगा।
तो आप देखिए कि यहाँ से आप समझ चुके होंगे मेल गैमेट में किसकी बात कर रहा हूँ, फीमेल गैमेट में किसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो यही जो हमारे कैरेक्टर्स हैं यही इन्हीं गैमेट्स के अंदर समावित होते हैं। फिर उसके बाद डब्ल्यू वॉटसन ने 1905 में सर्वप्रथम genetics शब्द का प्रयोग किया। तो ये आप विशेष ध्यान रखिए कि genetics जो शब्द है ये सबसे पहले किसने प्रयोग किया, तो वो किया था वॉटसन ने, डब्ल्यू वॉटसन ने। कब किया? 1905 में, ठीक है। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा। और आनुवांशिकी के क्षेत्र में Morgan, Bridges, Muller, Stern, Beadle, Norenburg एवं डॉक्टर हरगोविंद खुराना, ये हमारे भारतीय और का कार्य अविस्मरणीय रहा है और अविस्मरणीय है भी, ठीक है जी। तो अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट, हाँ तो अब ये देखिए मेंडल द्वारा लिए गए लक्षणों के प्रभावी तथा अप्रभावी रूप। तो मैंने अभी आपको बताया कि सात लक्षण थे हमारे पास, सात कैरेक्टर थे, तो उनके बारे में आप ये टेबल में देखिए, चाहे तो आप इसको डिस्क्रिप्शन में हम इस लिंक कर देंगे, इसको डाल देंगे, तो आप ये पूरी जो है पीडीएफ देख सकते हो, आराम से पढ़ सकते हो इसमें, ठीक है। तो अब यहाँ लक्षण देख लीजिए कौन कौन से हमारे पास हैं। पौधों की ऊंचाई, तो ये हो गया हमारे लक्षण, ये हो गया हमारा कैरेक्टर, और ये प्रभावी, तो प्रभावी लक्षण जो डोमिनेंट कैरेक्टर होगा वो, और ये हो गया रिसेसिव कैरेक्टर हमारा, ठीक है। तो ये हमारे साथ जो है कैरेक्टर हो चुके हैं। अब हम आगे देखेंगे, सॉरी, तो मेंडल के आनुवंशिकता के कुछ नियम, कितने नियम थे? तीन नियम थे हमारे पास। तो उनमें सबसे पहले नंबर पे आता है प्रभाविता का नियम। इसमें हम देखेंगे कि एक जोड़ा विपरीत गुणों वाले शुद्ध पिता और माता में संकरण कराने से प्रथम पीढ़ी में प्रभावी गुण प्रकट होते हैं। प्रभावी गुण, प्रभावी गुण कौन से थे? यहाँ हमने अभी पढ़ा प्रभावी गुण। प्रभावी गुण कौन सा है? इसमें लंबेपन का जो है प्रभावी गुण है। और यदि स्थिति की बात करें तो कक्षस्थ की आ जाएगी, और रंग की बात की जाए तो हरा रंग हो जाएगा। तो ऐसे ही, हाँ, तो ऐसे ही देखें तो प्रभावी गुण जो है प्रकट होते हैं, और इसे ही प्रभाविता का नियम, लॉ ऑफ डोमिनेंस कहा जाता है। जैसे कि अब एक एग्जाम्पल के तौर पे देखें तो हमारे पास यहाँ है कि लाल पुष्प वाले पौधे का सफ़ेद पुष्प वाले पौधे से संकरण कराने पर प्रथम पीढ़ी में केवल लाल में पुष्प वाले पौधे पैदा होंगे, और जबकि सफ़ेद रंग वाला लक्षण दब जाएगा। जहां अगर मैं वैसे करके आपको दिखाऊं तो ये हो गया कैपिटल आर कैपिटल आर मैं यहाँ लिख सकता हूँ लाल पुष्प को, और इसका क्रॉस हमने किससे करना है, इसका संकरण हमने किससे करना है, सफ़ेद से। तो मैं यहाँ स्मॉल आर लिख सकता हूँ, ठीक है। और जब इनका क्रॉस होगा तो अब आप देखिए कैपिटल आर और स्मॉल आर ये आएगा। तो अब आप देखेंगे कि यहाँ पर भावी कौन है, कैपिटल आर। तो इसका मतलब ये पौधा कैसे रंग का हो गया, ये हो गया लाल रंग का। और यहाँ कौन सा कैरेक्टर दब गया, स्मॉल आर, जो सफ़ेद रंग का था, ठीक है। तो ये एक एग्जाम्पल है और ये मेंडल सर ने दिया था, जिसे इन्होंने बोला लॉ ऑफ डोमिनेंस, प्रभाविता का नियम। पर ये उनका अपवाद भी था, ठीक है, ये एक्सेप्शन भी था, क्योंकि ऐसा होता नहीं है। क्यों नहीं होता इसे हम आगे देखेंगे, लास्ट में हम अपवाद की बात करेंगे तो वहाँ हम देखेंगे ऐसा क्यों नहीं होता। दूसरा आता है पृथक्करण का नियम। पृथक्करण के नियम में आप देखेंगे कि अभी हमने जो है यहाँ तक बात की थी एफ वन तक। अब अगर हम पृथक्करण के नियम में देखेंगे तो आप देखेंगे कि प्रत्येक, प्रत्येक कैरेक्टर, प्रत्येक जो जीन है वो क्या है, इंडिपेंडेंट है, उसे कोई आ, किसी का कोई दबाव नहीं है, कोई कुछ नहीं है, वो इंडिपेंडेंट ही है, ठीक है। अब ये आप यहाँ देखेंगे कि कैपिटल टी स्मॉल टी, ये जो एफ वन जनरेशन आई थी, इसका जब क्रॉस किया जाएगा तो हमारे पास आप देखिए कि अच्छा, अब क्रॉस करने का एक ये तरीका भी होता है और एक ये चेकर बोर्ड वाला भी होता है, तो आपको जो इजी लगे आप वो ट्राई कर सकते हो। तो यहाँ आप देखोगे तो हमारे पास शुद्ध लंबा पौधा और संकर लंबे मतलब अशुद्ध लंबे इम्प्योर और शुद्ध बौना पौधा प्राप्त हुआ था। अब आप इसमें देखिएगा कि इनका फिनोटाइप और जीनोटाइप क्या आता है। और फिनोटाइप जो है हमने देखा था कि भाई फिनोटाइप किसे बोलते हैं, तो हम मॉर्फोलॉजिकल जो अपीयरेंस है उसे देखकर हम बताते हैं कि फिनोटाइप क्या है। तो अब आप देखेंगे तो यहाँ थ्री रेशो वन है। थ्री रेशो वन कैसे हुआ? थ्री रेशो वन ऐसे हुआ कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले प्रभाविता के नियम में बात की थी कि जहाँ कैपिटल वर्ड आ जाएगा वो डोमिनेंट हो जाएगा। तो यहाँ capital T capital T dominant हो गया, यहाँ कैपिटल स्मॉल में देखें तो यहाँ भी कैपिटल आ गया, यहाँ कैपिटल स्मॉल में देखें तो यहाँ भी कैपिटल आ गया। इसका मतलब ये तीनों पौधे कैसे हैं, ये तो लंबे ही हैं। तो अब ये लंबे हैं तो ये कैसे हो गए, ये हो गए डोमिनेंट। अब यहाँ आप देखेंगे ये भी एक प्योर है, पर ये कैसा है, ये बोना है, ये ड्वार्फ है, ठीक है। तो अब आप देखेंगे कि यहाँ तीन लंबे पौधे हैं और एक बोना पौधा है, तो ये हो गया इसका फिनोटाइप।
तो मे बी आपको ये फिनोटाइप समझ आ गया होगा कि किस हिसाब से ये निकाला गया है। और यदि जीनोटाइप को देखा जाए तो जीनोटाइप क्या होता है, ये होता है कि जेनेटिकली अपीयरेंस होती है। जेनेटिकली अपीयरेंस जैसे कि हम किसी को देख के बोल सकते हैं कि भाई तू बीमार है, वो वो बाहर से दिख रहा होगा, अब अंदर से उसके क्या पल रहा है उसे हम देख के नहीं बता सकते। तो ये हो गया जेनेटिकली, मतलब उसके अंदर क्या पल रहा है। तो यहाँ हम देखेंगे जेनेटिकली, तो यहाँ हमारे पास प्योर जो टॉल प्लांट है वो कैसा है, वो एक है। दो हमारे पास कैसे हैं, इम्प्योर हैं, प्योर नहीं है ये, इम्प्योर है, है लंबे पर इम्प्योर है जेनेटिकली अगर देखें तो, क्योंकि इसके पास दोनों कैरेक्टर हैं जो डोमिनेंट है और इसके पास दोनों जो ट्रेट्स हैं वो कैसे हैं, वो डोमिनेंट है। और यहाँ जो है ये डोमिनेंट नहीं है, यहाँ एक ये जो है ये स्मॉल वाला ये रिसेसिव है। फिर उसके बाद ये स्मॉल टी हम देखेंगे तो यहाँ भी ये क्या है, ये भी डोमिनेंट है। तो ये चीज़ यहाँ क्लियर हो चुकी होगी आपको कि यहाँ हमारे पास ये मैंने जो जीनोटाइप हमारा one ratio two ratio one क्यों निकाला है, ये इसलिए निकाला है क्योंकि एक हमारे पास प्योरली टॉल प्लांट है, दो हमारे पास इम्प्योर टॉल है और जो एक बचता है ये प्योरली ड्वार्फ है। अब चलते हैं नेक्स्ट पर, ये आता है स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम। तो अब देखिए इस नियम के, इस नियम में क्या है कि इस नियम के अनुसार जब दो जीव दो या दो से अधिक लक्षणों में एक दूसरे से भिन्न होते हैं तो उनमें एक लक्षण की वंशागति का दूसरे लक्षण की वंशागति पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। मतलब ये क्या करते हैं, ये इन्फ्लुएंस नहीं करते। ये जैसे एक कोई भी कैरेक्टर है तो उसको ये कोई दबा नहीं रहा, इसके इसमें क्या होगा कि इसमें इन दोनों को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, मतलब ये स्वतंत्र है, इंडिपेंडेंट है ये। जैसे कि अब यहाँ इस टेबल को आप देख सकते हो, यहाँ दो जो हैं ट्रेट लिए गए हैं, जैसे कि आप देखें गोल पीले बीज, गोल पीले बीज, गोल भी हैं पीले भी हैं। तो यहाँ जो है कैसे दो दो कैरेक्टर आ रहे हैं, कैसे, जैसे कि एक शेप है और एक कलर है, और दूसरा जब इसे क्रॉस करवाना है तो हम किससे कराएंगे, हम करवाएंगे झुर्रीदार हरे। तो यहाँ क्या हो गया, झुर्रीदार शेप हरे कलर। तो जब इनका क्रॉस कराया जाएगा तो आप देखिए कि जिन फिनोटाइप क्या आता है। फिनोटाइप मतलब मॉर्फोलॉजिकल जो अपीयरेंस है वो कैसी हो जाएंगी, वो उसमें आएंगे हमारे पास ratio nine ratio three ratio three ratio one, ये आएगा। ठीक है, अब हम इसे अगर एक एक को ढूंढेंगे तो वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, पर हाँ एक मैं आपको ढूंढ के बता देता हूँ। जैसे इसमें क्या है, गोल पीले की अगर बात करेंगे तो गोल पीले यहाँ कितने हैं, अब आप इस टेबल में देखोगे तो गोल पीले हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और एक नौ, इसके अलावा दसवां नहीं होगा या कोई आठवां नहीं है, ठीक है। तो ऐसे करके इसमें ये ढूंढे जाते हैं। पर आप ये सीधा ये याद कर लोगे तो ज़्यादा इसमें बेनिफिट रहेगा। क्यों? क्योंकि एग्जाम में आपसे डायरेक्ट यही पूछा जाएगा, ये टेबल नहीं आएगी उसमें, तो आपको ये याद होना चाहिए डाई हाइब्रिड क्रॉस के अंदर क्या इसका फिनोटाइप रहेगा, और मेनली जो होता है इसका जीनोटाइप वो थोड़ा सा बड़ा रहता है डाई हाइब्रिड क्रॉस में। जैसे इसको याद करने का जो मेरा तरीका था, मैं करता था इसको बारह चौबीस बारह बारह एक, ईजी रह गया, बारह चौबीस बारह बारह एक। हाँ, अब आप इसको ऐसे नहीं लिखोगे कि बारह चौबीस ऐसे, ये कोई बारह के बाद रेशो नहीं लगाओगे, चौबीस के बाद रेशो नहीं लगाओगे, रेशो प्रत्येक वर्ड के बाद लगेगा। तो ये चीज़ आप विशेष ध्यान रखना, आपको मे भी याद हो चुका होगा ये। फिनोटाइप था नाइन थ्री थ्री वन और जीनोटाइप था इसका बारह चौबीस बारह बारह एक। फिर आते हैं इसकी कुछ एक टर्म है genetics की, जैसे आ, सबसे पहले हमारे पास बैक क्रॉस, फिर आता है टेस्ट क्रॉस। बैक क्रॉस में क्या होगा कि जो एफ वन पीढ़ी थी उसका क्रॉस किससे करना था, प्रभावी जनक से। प्रभावी जनक कौन, जो डोमिनेंट कैरेक्टर था उससे करना है। और परीक्षार्थ जो है हमारा टेस्ट क्रॉस, इसके अंदर हम एफ वन जनरेशन का क्रॉस किससे करेंगे, तो वो करेंगे हम अप्रभावी जनक से, ठीक है। और फिर इसके बाद जीनोटाइप और फिनोटाइप की आपकी डेफिनेशन दे रखी है इसके अंदर, तो इसमें बस इतना ही था। और आगे हम देखें तो मेंडलवाद के कुछ अपवाद थे जो मैंने अभी आपको शुरू में बताया था कि कुछ इसके एक्सेप्शंस भी हैं, जैसे अपूर्ण प्रभाविता। तो यदि अपूर्ण प्रभाविता की बात की जाए तो कुछ लक्षणों की वंशागति के दौरान मेंडल का प्रभाविता का नियम पूरी तरह काम नहीं करता। जैसे हमने शुरू में देखा तो उन्होंने क्या किया था कि लाल पुष्प वाले पौधे का क्रॉस सफ़ेद पुष्प वाले पौधे से किया था। तो अब इसका जो इन्होंने रिजल्ट निकाला था वो निकाला था लाल, जबकि ऐसा नहीं है इस केस में। अगर आप देखें तो यहाँ स्नैपड्रैगन है हमारे पास और हमारे पास गुलाबास है, जिसके आगे आप देखो ये फोर ओ क्लॉक लिखा हुआ है। फोर ओ क्लॉक मतलब ये शा, शाम को चार बजे खिलना शुरू होता है, ये रात की रानी जिसे बोला जाता है, पौधा ही है, ठीक है। और ये इन्होंने प्रभाविता के नियम में कहा था, परंतु यहाँ अगर बात की जाए इन इसके केस में तो यहाँ क्या हो जाएगा, जब लाल पुष्प वाले पौधे का सफ़ेद पुष्प वाले पौधे से क्रॉस किया जाएगा तो यहाँ जो जनरेशन आएगी वो आएगी गुलाबी, ठीक है। गुलाबी आ गई तो इसका मतलब यहाँ ये भी डोमिनेट नहीं हो पा रहे और यहाँ ये भी नहीं हो पा रहे, दोनों ही नहीं हो पा रहे, तो कोई तीसरा ही कलर यहाँ निकल के सामने आया है। फिर उसके बाद सहप्रभाविता कोडोमिनेंस की बात की जाए तो इसके अंदर क्या होता है, जैसे अब आप देखो कोडोमिनेंस में हम बात करेंगे, मैं इसको एक बार इरेज कर दूं।
आपको पीडीएफ मिल जाएगी, ये टेंशन मत लीजिए आप इसकी, ठीक है। तो यदि कोडोमिनेंस की बात की जाएगी तो यहाँ अब आप देखेंगे कि आपने देखा होगा कि गाय, गौ माता देखी होगी हमारी, तो गौ माता का जो कलर होता है वो कैसा होता है, वो ब्राउन पूरी होके उसके ऊपर वाइट धब्बे हो जाएंगे, या वो पूरी वाइट होके उसके ऊपर ब्राउन धब्बे हो जाएंगे, या वो पूरी ब्लैक होके उसके ऊपर वाइट धब्बे हो जाएंगे। तो इसका मतलब यहाँ डोमिनेंसी कैसे आ रही है, तो यहाँ डोमिनेंसी हो रही है उनके अंदर दोनों कलर की, तो यहाँ दोनों कलर डोमिनेंट हो रहे हैं। जैसे अभी तो हमने अपूर्ण प्रभाविता में देखा कि दोनों ही कलर जो है वो डोमिनेंट नहीं हो रहे थे, तीसरा ही कलर आ रहा था, पर सह प्रभाविता के अंदर क्या हो जाएगा, यहाँ दोनों ही कलर जो है डोमिनेंट हो जाएंगे। जैसे मैं यहाँ लिखता हूँ ब्लैक कलर, ब्लैक कलर और यहाँ ब्राउन, जब इनका क्रॉस हो जाएगा किसी गाय में, बैल में, तो अब आप देखोगे तो यहाँ जो उनका कलर होगा ये दोनों ही डोमिनेंट हो जाएंगे। अब डोमिन दोनों ही हो जाएंगे, जैसे उनके ऊपर पैचेस आ जाएंगे, कुछ स्पॉट्स आ जाएंगे। अब वो चाहे ब्राउन के ऊपर ब्लैक आ जाए या ब्लैक के ऊपर ब्राउन आ जाए, जैसे भी हो उस हिसाब से स्पॉट आने स्टार्ट हो जाएंगे, उनमें स्पॉट हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ दोनों ही कलर डोमिनेंट हो रहे हैं। फिर आता है बहुविकल्पता। तो मेंडल के अनुसार जीन के दो ही विकल्पी रूप होते हैं, परंतु एक ही जीन के एक ही लोकस पर दो से अधिक एलील हो सकते हैं, यह बहुविकल्पी कहलाते हैं। जैसे मनुष्य के रुधिर वर्ग A B A B O के लिए तीन allele I A I B I O एक ही लोकस पर स्थित होते हैं। तो अब आप ये देखिए कि ये कुछ एक बातें थी जिनको मेंडल जो है प्रूव नहीं कर पाया था और यही जो है अपवाद बने और इनका वो जवाब नहीं दे पाए। वो जवाब दे भी कैसे, कोई पूछने वाला तो हो, किसी ने उसकी जो है एक भी नहीं सुनी उसकी, उसने जो है अपना <clears throat> जो प्रिंट किया था पेपर, उसमें उन्होंने जो है अपनी पूरी जो है थीसिस उसमें छापी थी, पर किसी ने भी उनके ऊपर ध्यान नहीं दिया। उनके मर जाने के बाद जो है ये काम शुरू होता है, तो ये कहीं ना कहीं ख़राब भी था। चलो कोई बात नहीं, तो आज की वीडियो में इतना ही, आगे मिलेंगे एक नई वीडियो में। Thank you.